रोज़ के खाने से कुछ अलग हटके लेकिन बहुत ही आसान तरीके से आज हम बनाएँगे एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी, जो यकीन मानिए बहुत ही कम घरों में बनाई जाती है, लेकिन खाने में ये बहुत बहुत टेस्टी होती है। तो आज हम बनाएँगे बहुत ही शानदार तरीके से बहुत बहुत टेस्टी लोबिया मसाला करी की एकदम परफेक्ट रेसिपी। और एक बार आपने इस तरीके से लोबिया मसाले करी को खा लिया, आप हर दिन बना के खाना चाहेंगे, इतनी टेस्टी बनती है ये। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप लोबिया, अच्छे से साफ़ कर लिया है। वैसे लोबिया के बहुत सारे नाम हैं, जैसे ड्राई बीन्स हो गया, ब्लैक बीन आइस हो गया और बहुत सारे नाम हैं, लेकिन हम इसे इंडिया में लोबिया ही बोलते हैं, मैं लोबिया ही बोल रही इसको। तो ये देखिए मैंने ओवरनाइट लोबिया को अच्छे से सोक कर लिया था ताकि अच्छे से फूल जाए। तो एकदम अच्छे से फूल गया है। जितने अच्छे से आप इसको फुलाएँगे, पानी में सोक करेंगे देर तक, उतनी जल्दी ये बॉयल होगा। तो यहाँ लोबिया फूल गया पानी में अच्छे से। अब इसको हम क्या करेंगे, बॉयल करेंगे। तो बॉयल करने के कुकर लिया मैंने, इसमें डाल देंगे सारी लोबिया को, अच्छे से फैला देंगे। अब इसमें जाएगा बॉयल होने के लिए पानी। तो पानी हम इतना डालेंगे कि जो बीन्स है ना वो पानी में अच्छे से डिप हो जाएँ। अब साथ ही साथ हम ग्रेवी तैयारी भी करेंगे। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। साथ में टेस्ट को और बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिनको हम पानी में ही बॉईल करेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है एक बड़ी इलायची, चार से पाँच लौंग ली है, चार से पाँच काली मिर्च के दाने लिए हैं, एक तेज़ पत्ता लिया है, एक टुकड़ा दालचीनी का लिया है, दो सूखी लाल मिर्च ली है। और साथ में मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच नमक, अच्छे से मिला देंगे ताकि सभी चीज़ें जल्दी से बॉईल हो जाए, कुक हो जाए। तो यहाँ पे सभी चीज़ें मिला दी मैंने, अब कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे तीन चार सीटियाँ तक पकाएँगे। हार्डली तीन चार सीटी में अच्छे से पक जाएगा, ओवर कुक नहीं करना, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे तीन चार सीटी आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था, प्रेशर निकल गया है। चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सभी चीज़ें कितने अच्छे से कुक हो गई हैं, कलर भी चेंज हो गया है। और बीन्स को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए बस हाथ लगाते ही मैश हो जा रही है, तो मतलब अच्छे से पक गई है। और यकीन मानिए खड़े मसालों का बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है पानी में। तो पहले हमने जो ग्रेवी के लिए टमाटर डाले ना उनको निकाल लेंगे। और तीखेपन के लिए जो मैंने लाल मिर्च डाल दी इसको भी निकाल लेंगे। और इन दोनों को निकालने के बाद हम क्या करेंगे, टमाटर जो छिलका उसको हटा देंगे। इससे जो ग्रेवी बनती है वो काफ़ी टेस्टी बनती है। फिर दोनों चीज़ों को ठंडा करके मिक्सी में डाल के अच्छे से प्यूरी बना के यूज़ करेंगे बाद में। और ये देखिए जो खड़े मसाले हैं हम इनको भी निकाल देंगे, क्योंकि इनका जितना फ्लेवर था, जितना अरोमा था पानी में आ गया है, अब ये वेस्ट है। लेकिन अगर आपको नहीं हटाना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे यूज़ कर लीजिए। लेकिन खड़े मसाले मुंह में आते हैं ना, लौंग काली मिर्च खाने में अच्छे नहीं लगते हैं, स्पेशली बच्चों के मुंह में, तो मैं इसको हटा दूँगी। अब साथ ही साथ हम ग्रेवी की तैयारी कर लेंगे। तो ग्रेवी बहुत ही सिंपल है, इसके लिए मैंने पैन में डाल दिया है दो चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच जीरा, साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हरी मिर्च का जो फ्लेवर होता है ना बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे तड़का फ्राई हो गया है। अब इसमें जाएगा एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ।
अब प्याज को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन होने तक। और साथ में टेस्ट को और बढ़ाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। अब मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। प्याज को फ्राई कर लिया मैंने, देखिए कलर कितना चेंज हो गया है। जब प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, फिर हम इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले टेस्ट को बढ़ाने के लिए। तो बहुत ही सिंपल बेसिक मसाले मैंने लिए हैं। आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है राजमा मसाला, जो कि काफ़ी टेस्टी होता है, मार्केट में आपको आराम से मिल जाएगा। साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर कलर के लिए, एक चौथाई हल्दी पाउडर और आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है अमचूर पाउडर, हल्का टैंगी फ्लेवर के लिए एक चुटकी हींग ली है। साथ में लिया है मैंने एक चौथाई नमक, क्योंकि हमने नमक पहले डाला था बॉयल होने के लिए, नमक हम कम ऐड करेंगे इस टाइम पे। अब सभी सूखे मसालों को हम प्याज के साथ में अच्छे से भून लेंगे तेल छोड़ने तक, लेकिन जो मसाले हैं जल ना जाए तो हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच पानी और लगातार भूनते हुए देखिए जो मसाला है कितने अच्छे से भुन गया है, तेल एकदम सेपरेट हो गया है। ये देखिए, अब इसमें जाएगा टमाटर की प्यूरी जो हमने बना के रखी थी। अगर टमाटर की बात करें तो कच्चे टमाटर कंपेयर में उबले टमाटर की जो प्योरी बनती है वो काफ़ी टेस्टी और बहुत डिफरेंट होती है। साथ में जितना जार में लगा था पेस्ट मैंने पानी डाल के वो भी निकाल लिया है, कुछ वेस्ट ना हो जाए। अब अच्छे से भून लेंगे तेल छोड़ने तक। तो ये देखिए मसाला अच्छे से पका हुआ था तो बहुत टाइम नहीं लगा, तेल सेपरेट हो गया, मसाला भुन गया है। तो ये जो मसाला है इसको बनने में बहुत ही कम टाइम लगता है। लास्ट में डाल देंगे हम एक चम्मच इसमें कसूरी मेथी, अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे जो मसाला है बनके तैयार हो गया है, लेकिन लास्ट में टेस्ट को और बढ़ाने के लिए, सब्जी को हेल्दी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी। लेकिन देसी घी को हमें भूनना नहीं है, इसलिए मैंने बिल्कुल लास्ट में डाला है। इससे जो फ्लेवर होता है ना देसी घी का, वो बहुत अच्छे से आता है। और यहाँ जो मसाला है फाइनली बनके तैयार हो गया है, तेल सेपरेट हो गया है। अब इसमें जाएगी हमारी बॉयल हुई लोबिया यानी बीन्स। लोबिया को हम क्या करेंगे, मसालों में पहले अच्छे से कोट कर लेंगे। तो ये देखिए जो लोबिया है हमारी मसालों में अच्छे से कोट हो गई है, कितनी अच्छी रंगत आ गई है। अब इसमें जाएगा ग्रेवी के लिए पानी, तो मैंने वही मसालों वाला पानी लिया है। पहले हम एक गिलास डाल देंगे, ज़रूरत पड़ी तो और ऐड कर देंगे, अच्छे से मिला देंगे। ग्रेवी डिपेंड करती है कि आपको कैसी खानी ग्रेवी। तो यहाँ मेरे लिए जो ग्रेवी बहुत ही कम लग रही तो हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और। मान के चलिए मैंने सारा पानी यूज़ कर लिया है, दो गिलास जो बचा हुआ था मसालों वाला अच्छे से मिला देंगे। देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, नॉर्मल खाने से बहुत ही अलग है। अब गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे, यानी मध्यम आंच पे ढक के पकाएंगे लगभग सात से आठ मिनट के लिए, ताकि जो फ्लेवर है ग्रेवी का अच्छे से आ जाए बीन्स के अंदर। तो यहाँ पे लगभग सात से आठ मिनट हो चुके हैं मीडियम फ्लेम पे इसको पकते हुए। बहुत ही अच्छी मसालों की महक आ रही है पूरे घर में। तो ढक्कन हटा के देख लेते हैं। तो ये देखिए पहले अच्छे से मिला देंगे।
और ये लीजिए तैयार है हमारी गर्मा गर्म बहुत बहुत स्वादिष्ट लोबिया मसाला करी की एकदम परफेक्ट रेसिपी। लेकिन हम सब्ज़ी को और टेस्टी बनाएँगे, इसके लिए हम क्या करेंगे, हम बनाएँगे एक बहुत ही सिंपल तड़का। तड़का बनाने के लिए तड़का पैन लिया मैंने, इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल या देसी घी, जो भी आप प्रेफर करते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा, फिर मैंने यहाँ पे ली है चार से पाँच कलियाँ लहसुन की बारीक कटी हुई, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ मेरे पास अदरक की जो स्लाइस होती है ना लंबी लंबी सी कटी हुई डेकोरेशन के लिए, मैंने वो लिया है, वो डाल देंगे, इसको भी फ्राई कर लेंगे। दोनों का फ्लेवर बहुत मस्त आता है। तो यहाँ पे तड़का फ्राई होने के बाद गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर। इससे काफ़ी अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है और कलर बहुत मस्त आता है। तो ये देखिए तड़का बन के तैयार हो गया है। अब इसको पोर कर देंगे हम सब्ज़ी के ऊपर। सब्ज़ी को मैंने सर्व कर लिया है। तो यहाँ पे तड़का आपको तब बनाना है जब आपको सब्ज़ी को सर्व करना हो। पहले से बना के डाल के रखिए ना, वो टेस्ट नहीं आएगा स्मोकी वाला। सब्ज़ी को सर्व करते टाइम बनाएँगे तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये लीजिए तैयार है बहुत बहुत स्वादिष्ट, मुँह में जाके घुल जाने वाली लोबिया मसाला करी की एकदम परफेक्ट रेसिपी। आप यकीन मानिए आपने इसको एक बार ट्राई कर लिया इस तरीके से बनी हुई लोबिया मसाला करी को आप हर दिन बना के खाएँगे, इतनी टेस्टी बनती है ये। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी हेल्दी टेस्टी यूनिक रेसिपी के साथ में। अभी के लिए take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.